प्रेमी के साथ मिलकर पती की हत्या करवाने वाली महिला को कुलरियावा महिला पुलिस की सहींट टीम ने गिरिफतार किया है इसके संबन्द में एस्पी नॉर्थ मनोशकोवा अवस्ती ने पुलिस लाइन के वाइट हाउस सभागार में प्रिसवारता करते हुए बताया कि मुक्विर की सूशना पर एक अभ्युकता को ग्राम जंगल जुम्री नंबर दो टूला खपड़ हवा से गिरिफतार किया गया जुम्री नंबर दो टूला खपड़ हवा थाना गुलरिया गुरकपूर की उनकी पतनी रीना वा उसका प्रेमी राम दरस्त वारा पूर्वन योजीत योजना बना कर बर्फ तोड़ने वाला संबल से मुक्विर की मार कर हत्या कर दी गई थी जिसके संबन्द में अस्थानिय थाने में राम दरस्त कर नौजिया पुत्र राम नारायन निवासी अग्यात दूसरी रीना देवी पतनी स्वर्गी छोटे लाल निशाद निवासी ग्राम वा पोस्ट जंगल जुम्री नंबर दो टोला खपड़हवा थाना गुलरिया पर मुकदमा पंजिकरित हुआ था पूस्ताश में ग्रफतार अभ्युक्ता ने बताया कि मेरे और राम दरश के प्रीम संबंध मेरे पती छोटे लाल बाधक बन रहे थे इसलिए हम दोनों ने यूजना बना कर मेरे पती छोटे लाल की बर्फ तोड़ने वाले संबल से मार पी कुदमा मेरे चुप्ता को गर्फतार कर जील भीज़ दिया गया है गिरिफतार करने वाली पुलिस टीम में गलरिया थाना प्रभारी उमिश कुमार बाजपी महिला थाना प्रभारी प्रभा उप्रिक्षक सुदेश कुमार सर्मा राम बिलास 12 कॉंस्टेबल महफूज सूर कि प्रॉदियों कि आगाए प्राजी टॉड़ब सुट्सकी है जब कुछन झाजबारे आटेसी कि अखखखद कि अखाघना मताथ पस कि अखचrit आए भुपने खीजगिंग ciota ब कॉरेसी वो जो फो जो और कोजा से लाजनीने whole जो जाजनी आजनी है जो ऊबने खुटो है को जो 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 जड़ा हो ज़त है में जड़ानी में जो जाए जो ज़ता है मुझ को जाज जये ये दिनांक 6-5 को एक छोटे लाल नामक वेक्ति के गंभी रूप से गायल होने की सुचना मिली थी जो की BRD Medical College में मृत तो जिन्गी हो गई उसके समन्द में प्रारंबिक रूप से उनके परिजनों द्वारा बताया गया कि ये एक्सिडेंट की गटना है लेकिन पूलिस ने चानबिन किया कुछ संदिक धगतविदियों के अधार पे अपनी जांच को आगे बढ़ाया जिसमें प्रभारी निर्क्षक उमेश बाजपेई की टीम ने लगके इसको वर्काउट किया इसमें इनकी पत्नी द्वारा अपने एक प्रेमी के सहयोग से उनकी हत्या की गई थी और चूकि वो शराब पीने का आदी था और इनको मारता पीटता था और इनकी दूसरी ये के संबन्द थे इनकी प्रेमी था उसके साथ में मिल करके अपने पती छोटेलाल की हत्या कराई ये प्रारम में तो इनकी पत्नी सोयम कह रही थी इसलिए उस तरह से करवाई करनी पड़ी लेकिन हमलों का संदेह प्रारम से ही था और कुछ ऐसे साक्ष भी मिले थे जिससे की ये साबित हुआ की हत्याई नहीं की द्वारा कराई है ये एक कुदाल जिसे बर्फ तोड़ते हैं उससे सिर्फ परवार करके हत्या की गई इसमें दो लोग शामिल थे एक ये महिला और एक इसका प्रेमी आला कतल अभी जो इनके साथ में अभी उप्त सहे उप्त है उससे बरामत किया जाएगा